सब्सक्राइब कीजिए थिंक्स अबाउट tech चैनल को computer, mobile, internet and technology video देखने के लिए और घंटी के आइकन पर क्लिक करके ऑल के ऑप्शन को सिलेक्ट कर दें, जिससे कि हमारी लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके सबसे पहले। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है सोनू पारासर और आप लोगों का स्वागत है हमारे YouTube channel thinks about tech में। दोस्तों, आज मैं आप लोगों को एक ही video में call recording से रिलेटेड सारी जानकारी देने वाला हूँ। आपको अलग-अलग video देखने की ज़रूरत नहीं है, बस आप video को पूरा देखें और video पसंद आए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर कर हमें सपोर्ट करें, क्योंकि आपके सपोर्ट से हमें मोटिवेशन मिलता है और हम इसी तरीके की video आप लोगों के लिए लाते रहते हैं। चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, आज के इस video में हम call recording से रिलेटेड आठ टॉपिक कवर करने वाले हैं, जिसमें पहला टॉपिक है automatic call recording kaise kare. दूसरा टॉपिक है सभी सेव नंबर पर call recording कैसे चालू करें। तीसरा नंबर है किसी एक या दो नंबर पर call recording कैसे चालू करें। चौथा नंबर है किसी अननोन नंबर पर call recording कैसे चालू करें। पांचवा नंबर है call recording के नोटिफिकेशन को कैसे चालू करें। छठा नंबर है call recording होने के बाद कहां पर सेव होती है। सातवां नंबर है call recording को किसी नाम से सेव कैसे करें। आठवां नंबर है voice recording kaise kare. इन सभी टॉपिक्स पर आज हम चर्चा करेंगे। चलो हम पहला टॉपिक ले लेते हैं और आपको बताते हैं कि automatic call recording kaise kare. दोस्तों, automatic call recording चालू करने के लिए सबसे पहले डायल पैड को ओपन करेंगे। जैसे आप किसी को फ़ोन लगाते हो तो सबसे पहले डायल पैड को ही ओपन करते हो। यहाँ पर सबसे नीचे आपको जो थ्री लाइन दिख रही है उस पर आपको क्लिक कर देना है। इसके बाद आपको सेटिंग के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर आपको कॉल सेटिंग के बहुत सारे ऑप्शन दिखाई देंगे, लेकिन आपको call recording के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। अब यदि आपको automatic call recording चालू करना है तो यहाँ पर आपको दूसरे नंबर का ऑप्शन दिखाई दे रहा है रिकॉर्ड कॉल्स ऑटोमेटिकली, इस पर आपको टैप कर देना है और इसको आपको चालू कर देना है। अब जब भी आप किसी को कॉल करोगे या फिर किसी का कॉल आपके पास आएगा तो ऑटोमेटिकली call recording होने लगेगी। और यदि आप चाहते हैं कि call recording होने के बाद call recording का एक नोटिफिकेशन हमें मिल जाए तो इसके लिए आपको जो पहले नंबर का call recording नोटिफिकेशन का ऑप्शन है इसको आपको एनेबल कर लेना है, यानी कि इस पर क्लिक कर देना है। चलो एक call recording कर कर आपको दिखाते हैं और फिर आपको दिखाते हैं कि नोटिफिकेशन किस तरीके से आता है। चलो मैं आपको केवल समझाने के लिए वन टू थ्री पर कॉल कर कर इसकी रिकॉर्डिंग कर लेता हूँ। दोस्तों, आप देख सकते हैं कि जैसे ही मैंने वन टू थ्री पर कॉल किया तो ये ऑटोमेटिकली call recording होने लगी। चलो मैं अब कॉल को कट कर देता हूँ। दोस्तों, जैसे ही मैं कॉल को कट करूँगा तो एक call recording का नोटिफिकेशन हमें मिल जाएगा। चलो मैं आपको दिखाता हूँ। दोस्तों, आप देख सकते हैं कि सबसे ऊपर हमें एक call recording का नोटिफिकेशन मिल चुका है।
चलो मैं इस पर क्लिक कर कर आपको ओपन कर कर दिखाई देता हूँ। दोस्तों, आप देख सकते हैं जो पहले नंबर पर रिकॉर्डिंग है उस पर लिखा भी है कि वन टू थ्री पर हमने कॉल करी थी और एक बजकर छब्बीस मिनट पर दोपहर में कॉल की थी ये। और इस पर क्लिक कर कर हम call recording को सुन भी सकते हैं। चलो दोस्तों, अब हम call recording के सेक्शन में वापस चलते हैं और आपको बताते हैं कि सभी सेव नंबर पर call recording कैसे चालू करें। दोस्तों, इसके लिए आपको कुछ भी नहीं करना है क्योंकि ऑल नंबर का ऑप्शन पहले से सिलेक्ट रहता है। यदि यह ऑप्शन पहले से सिलेक्ट नहीं है तो आपको ऑल नंबर के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। चलो दोस्तों, अब हम चलते हैं अपने तीसरे टॉपिक की तरफ और आपको बताते हैं कि किसी एक या दो नंबर पर call recording कैसे चालू करें। क्योंकि दोस्तों, कभी-कभी ऐसा भी होता है कि हम सारे नंबर्स की call recording को नहीं करना चाहते हैं, हम एक, दो या चार बंदों पर ही call recording लगाना चाहते हैं कि जब भी वो लोग मुझे कॉल करें या मैं उन लोगों को कॉल लगाऊं तो ऑटोमेटिकली call recording हो जाए और मैं बाद में call recording सुन सकूं। तो इसके लिए आपको सिलेक्टेड नंबर के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर आपको तीन ऑप्शन दिखाई देंगे। आपको पहले नंबर के ऑप्शन कस्टम लिस्ट पर क्लिक कर देना है। अब आपको नीचे ऐड नंबर्स पर क्लिक कर देना है। अब जिन लोगों पर भी आप ऑटोमेटिकली call recording लगाना चाहते हैं उन लोगों को यहाँ से सिलेक्ट कर लेना है। जैसे कि मैंने यहाँ से नौ लोगों को सिलेक्ट कर लिया है। अब जब भी ये नौ लोग मुझे कॉल करेंगे या मैं इन नौ लोगों को कॉल करूँगा तो ऑटोमेटिकली call recording हो जाएगी। दोस्तों, अब अगर आप चाहते हैं कि केवल अननोन नंबर्स की कॉल रिकॉर्डिंग्स हो, मतलब आपके पास अगर ऐसे नंबर से कॉल आता है जो कि आपके मोबाइल में सेव नहीं है, तो ऐसे नंबर की कॉल रिकॉर्डिंग्स अपने आप हो जाए। तो इसके लिए आपको दूसरे नंबर के अननोन नंबर्स के ऑप्शन को एनेबल कर लेना है। दोस्तों, अब हम चलते हैं अपने छठवें टॉपिक की तरफ और आपको बताते हैं कि call recording होने के बाद कहां पर सेव होती है। इसके लिए आपको रिकॉर्डर का ऑप्शन ढूंढना है जो कि मोस्टली टूल्स के फोल्डर में होता है। आप रिकॉर्डर के ऑप्शन पर क्लिक कर कर इसको ओपन कर लेना है और जो नीचे थ्री लाइन दिख रही है उस पर आपको क्लिक कर देना है। अब आपको ऊपर रिकॉर्डेड कॉल्स के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर आपको सारी कॉल रिकॉर्डिंग्स मिल जाएंगी जो आज तक आपने की होंगी। बस जिस call recording को आप सुनना चाहते हो उस पर क्लिक कर कर आपको सुन लेना है। दोस्तों, अब हम आपको बताते हैं कि हम अपने मोबाइल से अपनी खुद की या किसी की भी वॉइस रिकॉर्डिंग को कैसे करेंगे। इसके लिए सबसे पहले रिकॉर्डर को ओपन कर लेना है। इसके बाद आपको जो नीचे रेड कलर का रिकॉर्डिंग का बटन दिख रहा है इस पर आपको क्लिक कर देना है और फिर आप जिस किसी की भी आवाज़ या बातों को रिकॉर्ड करना चाहते हैं उसके पास आपको मोबाइल रख देना है। और फिर जब रिकॉर्डिंग हो जाए इसके बाद आपको दोबारा इसी रेड बटन पर क्लिक कर देना है और फिर राइट के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप राइट के ऑप्शन पर क्लिक करोगे तो एक रिकॉर्डिंग सेव करने का ऑप्शन आएगा। अगर आप किसी के नाम से इस रिकॉर्डिंग को सेव करना चाहते हो तो उस व्यक्ति का नाम यहाँ पर आपको लिख देना है।
जैसे कि मैं इस रिकॉर्डिंग को अपने नाम से सेव कर रहा हूँ तो मैं अपना नाम लिख देता हूँ और फिर ओके के बटन पर क्लिक कर देना है। अब हमारी रिकॉर्डिंग सेव हो चुकी है। आप देख सकते हैं कि सबसे ऊपर की रिकॉर्डिंग पर हमारा नाम लिखकर आ रहा है और मैं इस पर क्लिक कर कर कभी भी इस रिकॉर्डिंग को सुन सकता हूँ। चलो मैं लास्ट में आपको एक जानकारी और देता हूँ। दोस्तों, जानकारी देने से पहले आप video को लाइक कर दो और अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर दो यार। और इस video से आपको कुछ हेल्प मिली हो तो कमेंट कर कर ज़रूर बताना। जैसे कि मान लो मैंने automatic call recording को चालू कर कर नहीं रखा है, इसी बीच किसी की कॉल आ जाती है जिसकी हमें call recording करना है, तो दोस्तों इसके लिए आपको रिकॉर्ड के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। अब आपकी call recording चालू हो जाएगी। और अगर आप बीच में ही इस call recording को बंद करना चाहते हो तो सिंपली इसी ऑप्शन पर आपको दोबारा क्लिक कर देना है। दोस्तों, इस video में मैंने आप लोगों को call recording से रिलेटेड अच्छी से अच्छी जानकारी देने की कोशिश की है। Thank you for watching.